हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मैं यूटूब चैनल आपका एक्जाम आपको बता दें कि इस चैनल पर पटवारी के लिए 40 से अधिक प्रेक्टिस पेपर साइन्स, कम्प्यूटर और आधी विश्यों से सम्मंदित अफलोट किये जा चुकी है साथ ही प्रती दिन सुपरफास्ट ट्रिविजन की दरश्टी से हर देन एक मेराथन सीरेज भी चैनल पर डाली जा रही है तो आप चैनल को सस्क्राइब कर चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उने देख सकते हैं आज हम हिंदी किसी रिच को आगे बढ़ाते हुए उपसर के प्रत्या को डिसकस करेंगे इससे पहले हम बर्णमाला संदी समास आधी को खतम कर चुकी है तो आज का फर्स्ट कोश्चन है इन मैंसे किस सब्द में प्रत्या लगा हुआ है तो यहां प्रत्या पूछा गया है तो यहां ऑप्सन भी सही है चिड़-चिड़ा हट में आपका लगा हुआ है कौंसा लगा हुआ है उसे सब्दान्स होते हैं जो चिण सारतकि पीछे लगते हैं तो यहां पर प्रत्तिया लगा हुआ है यह आपका राइट WITH с weig currently is option देखेंगे llaman में अ लगा हुआ हे तो आपका उपसर्ग हो जाएगा क्यूंकि यहसे सब्दांस जो किसी सब्द के आगे लगते हो उपसर्ग कहते हैं इसलिए यहां उपसर्ग हो जाए ग आ शिवस्ता में मनों विकार में यहां मनों स्क्र woven हेredo बॉट प्रोप सर्ग है परता हट में अहट आ अपका प्रत्या है और यहां पर प्रत्यादा तर, तो पीछी जो सब दान्स लगते हों प्रत्य लगा हुआ है, जबकि अप्सर्ग नहीं लगा है। इसके लावा, न- option देखेंगे। प्रतिकार में तो प्रति आपको अप्सर्ग लगा हुवा है अनर्थ में, अनप्लस अर्थ हो जाएगा, तो यहां पे अन आपका उपसर्ग है और आप परीचित में आपका उपसर्ग हो जाएगा परंतु अधिक तर में तर आपका प्रत्या है ना कि उपसर्ग यहीं राइट ऑप्सर्ग हो जाएगा जबकि जो अन्य सब्द हैं यह मूल का हसार तक सब्द हैं इन्हें और अधिक खंडों में नहीं तोड़ा जा सकता इन तीन अधर ओप्सन में ना तो उपसरग है ना ही प्रत्या है और प्रहार में केवल प्रा उपसरग है यही आपका राइट ओप्सन हो जाएगा यह प्रत्या यह से प्रत्या होते हैं जो क्रिया के बाद लगते हैं किस क्रिया के बाद लगते हैं जैसे कि पठ से पढ़ना तो पढ़ प्लस ना आपका प्रत्या हो जाएगा तो क्रत्या हो जाएंगे और दूसरा टाइप होता है इसमें तद्धित प्रत्या क्या होते हैं यह है आपके संग्या सर्वनाम विससन और अभ्याए चार चीजों के बाद लगते कि इस प्रकार प्रत्य लेस प्रत्य है पिर्सार प्रत्य किह तो यहां कौन्य इसब्ध से पहले आपको इसका अर्थ बता दें कौनते का अर्थ होता है जो हमाएं महां भारत में माता कुंती थी जिनके पांच पुत्र थे पांच पांडव तो पांच पांडवों को ही कौनते कहा जाता था तो कौनते आपका एक संग्या सब्द हो गया और अभी आपको बताया कि त प्रत्य प्रत्य करें लगा तो कवूंती और अंत्त में आ Wickे के रहे हुए है इसलिए दोस्तों यहदी आपको वीडियो पसंद आ रहा हो और है Plus प्रत्य है फ्लीज बिटियो को लाइक कीहा है प्रियोग होता है तो उपसर्ग का प्रियोग हमेशा सब्द के प्रारंव में होता है कहां होता है उपसर्गें से सब्दांस होते हैं जिनका प्रियोग सब्द के आरंव में होता है परंतु प्रत्याय का प्रियोग सब्द के हमेशा अंत में होता है नेक्स्ट कॉस्चन है ले तो अभियोग में तो आपका अभी उपसर्ग लगा हुआ है, अपमान में यहां आपका अपसर्ग लगा हुआ है, और यहां ब्यायाम में कोई उपसर्ग नहीं है, तो इसलिए किस सब्द की रचना प्रत्य से हुई है, तो इसका आंसर है इन में से कोई नहीं, क्योंकि यहां वहे एक सार्था होना चाहिए, तो cirr plus iu यहां इसका right answer हो जाएगा. Next है, किस सब्द में उपसर्ग नहीं है, तो किस सब्द में उपसर्ग नहीं है, तो यहां देखेंगे, अप बाद में तो यहां आप आपका उपसर्ग हो जाएगा, प्रभाव में प्रा आपका उपसर्ग हो जाएगा परा आपका उपसर्ग हो जाएगा परंतु ओड़ ना में यहां आपका प्रत्या है कौन सा प्रत्या है ना प्रत्या लगा हुआ है तो किस सब्दम उपसर्ग नहीं है तो डी आंसर इसका राइट हो जाएगा क्योंकि ओड परव के आगे लगते हैं जैसे कि लिखना पढ़ना दोड़ना तो इनके बाद जो क्रिया के बाद प्रत्या लगते हैं उन्हें हम क्रत प्रत्या कहते हैं और इनकी संख्या 28 बताई गई है इन में से कौन सा सब्द समूह बाचक प्रत्या नहीं है तो यहां समूह बाचक प्रत्या नहीं है पूछा गया है तो देखते हैं जैसे लोग है यह तो आपका समूह बाचक प्रत्या है बर्ग है जैसे कि OBC जनरल बर्ग यह भी आपका समूह बाचक प्रत्या है गण देखें सब इंस्पेक्टर में आया हुआ है जेल विभाग में और यह दो बार रिपीट हुआ है कॉस्चन किसमें एसाई में तो इसे आप थोड़ा ध्यान से देखिए नेक्स्ट कॉस्चन है नेमलिक उपसर्ग रहत सब्द कौन सा है तो ऐसे सब्द बताने जिसमें उपसर्ग नही तो इसका राइट अंसर हो जाएगा जिसमें ना तो उपसर्ग है ना ही प्रत्या है यह भी सब इंस्पेक्टर में पूछा हुआ प्रेशन है नेक्स्ट कॉस्चन है सब इंस्पेक्टर में किस भासा का उपसर्ग प्रियोग हुआ है तो सब इंस्पेक्टर में देख सकते ह तो इसका कोई सारता खंड नहीं बनेगा या फिर इसका आर्थपरिवर्थित हो इस लिए उपसर्ग रहत सब्द आपका कुड़ी हो जाएगा नेश्ट कोश्टन है तो पत्रवत में आपका बदप्रत्य हो जाएगा तो यहां जबकि धीर ऐससब्द है इसमें कोई नहीं है क्योंकि आप देख सकते हैं धीरश्वयम एक पूरतहा सब्द है उसे कहीं बीच से अन्य सब्दांस या खंड में हम नहीं तोड़ सकते हैं तो प्रत्य रहत सब्द आपका धीर हो जाएगा नेक्स्ट कॉस्चन है जिन सब्दों में उपसर्ग प्रत्य दोनों है उसका चैन कीजिए तो यहाँ पर हम देखते हैं जो आ सफलता है इसमें यदि हम आ को अलग कर देंगे तो पीछे एक सार्था खंड बचे जाएगा तो आंगे क्या बचेगा आपका असफल हो जाएगा तो यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा परन्तु यदि हम अन ऑप्सन देखेंगे तो सुमन का आर्थ होता है फूल यदि इसको हम बीच से तोड़ेंगे सु प्लस मन तो इसका आर्थ परिवर्तित हो जागे इसलिए इसमें कोई सार्थक उपसर्ग नहीं होगा इसलिक्डाइब तो इसमें फ्रिक्री प्रत्य हो जाएगा लड़कियान कोन श्कसदों की रचना करते हैं Taking तो जो किरिया के अंत में लगते हैं वह क्रत प्रत्य कहलाते हैं अभी आपको बताये था जो बर्व या क्रिया के आगे लगते हैं उन्हें हम क्रत प्रत्य कहते हैं और इनकी संख्या कितनी होती है इनकी संख्या 28 होती है जैसे कि लिखना पढ़ना दोड़ना यह सब क्रिया क ठूब हुआ करना रचना करना और निर्माड करना यह सभी जो औप्सन है Quest Kнет ओथ हो सऩसार हो जाएगा नेक्ट कोस्टन है जो धहातू सब्द के यंत में जोड़ा जाता है उसेज क्या नेक्स्ट कॉश्चन है यहां उपसर्ग में उपका क्या आर्थ है तो उपसर्ग में उपका आर्थ होता है समीब जैसे कि आपने सुना होगा उपनेशद उपनेशद का क्या आर्थ होता है उपनेशद का आर्थ होता है जो गुरू के समीब बैटकर जो ग्रंथ लिखे जाते तो प्रत्य कप्रियों कहा होता है सब्द के अंत में होता है नेक्स्ट कोश्चन है यह कोश्चन देख सकते हैं आप जेल विभाग और सब इंस्पेक्टर में पूछा गया है नेक्स्ट कोश्चन है अती गंध में उपसर्ग है तो यहां आपका अती उपसर्ग हो जाएगा अ आपकि लावा एक ऐसा सब्द है जो और अधिक सारता खंडों में नहीं तोड़ा जा सकता है इसलिए आबा प्रत्य किसमें नहीं है तो लावा में आबा प्रत्य नहीं है next question है निर्वासित में प्रत्या है तो निर्वासित में कौन सा प्रत्या है तो निर्वासित में आपका इत प्रत्या है निर्वास प्लस इत हो जाएगा तो यहां आपका कौन सा इत प्रत्या है नेस्ट कॉश्चन है दुस साहस में उपसरग है तो देखे दुस साहस में दुस उपसरग है कुछ चुट्च उश्चटुडेंट जो उसमें संधी में कफूज होकर यहां पर दो लगा देते हैं तो यहां पर संधी और उपसर्ग में थोड़ा सा डिफरेंस होता है यहां पर दुस्ट प्लस साहस हो जाएगा तो दुस्ट यहां पर उपसर्ग इसका राइट आंसर होगा नेश्ट कॉस्टन है निमलिखित में कौन सा सब्द क्रत प्रत्याय से बना है तो यहां पर हम देखेंगे पढ़ाई है जो पढ़ना क्या है पढ़ना एक क्रिया है और क्रिया के बाद जो प्रत्या लगते हो उसे क्रत प्रत्या कहते हैं तो पढ़ प्लस आई यहां पर कौन स में प्रत्या है तो ठकरोती में कौन सा प्रत्या है दोस्तों यहां आउती प्रत्या है कौन सा ठकरोती में आउती यहां प्रत्या लगा हुआ है दोस्तों इसके बाद देखेंगे दोस्तों 32-39 के आंसर आपको comment box में देना है यह आपका छोटा सा test है देखते हैं कि कितने आंसर आपके सही होते हैं तो कितना आपको 32 से 39 के आंसर आपको comment box में देने हैं यह आपके लिए छोटा सा test रखा गया है थेंक्स वर वाचिंग यदि वीडियो पसंद आया हो तो मेरी आपसे request है प्लीज वीडियो को like कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए हेलो साथियो इसके बाद हम सब्द यूग्म बस सब्द भेद से सम्मंदित प्रेशनों को discuss करेंगे क्योंकि यहां से भी हर एक exam में दो से तीन प्रेशन आते ही हैं यहां हम केबल दो मिनिट में पहले थोड़ी सी detail देखेंगे जिन्होंने नहीं पड़ा तो थोड़ा सा clear हो जाएगा बस दो मिनिट में उसके बाद हम इसके object question solve करेंगे जैसे आपको बताएं सब्द भेद क्या होते हैं तो सब्द भेद यहां पर इसका बर्गी करण अलग अलग आधार पर किया गया है तो जैसे उत्पत्ति के आधार पर देखें तो सब्द पांच प्रकार के होते हैं कौन-कौन से तत्सम तत्सम ऐसे सब्द जो या यह सब आपके देसज सब्द हो जाएंगे विदेसज सब्द में क्या होता है चौथर टाइप हो जाएगा विदेसज चुब विदेसों से आया है जैसे कि ऑफिस हमारा अंग्रेजों से आया है अदालत इस प्रकार की सब्दे विदेसज सब्द हो जाएंगे और संकर सब् के बनते जैसे रेल गाड़ी तो रेल तो आपका अंग्रेजी का सब्द और गाड़ी आपका हिंदी का सब्द है इस प्रकारे संकर हो जाएंगे तो उत्पत्ति के आधार पर दोस्तों कितना हो गया तत्सम तद्भाव देशज बिदेशज और संकर आप लोग ज्याद रख ल परन्त यहां रचना के आधार पर यह व्यूत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं कौन-कौन से रूड योगिक और योग्रून अभी क्या होते हैं तोड़ा सा देख लिए रूड मतलब होता है ऐसे सब्द जिनका और अधिक सार्थक खंड नहीं किया जा सकता ज जैसे कि पाठ साला परन्त यदि हने हम और चोटे कंड़ां में तोड़ें में तो भी इनका अर्थ व्यरत नहीं होता है जैसे की पाठ साला तो भी इनका आर्थ बना रहीगा पात का अलग और साला का लगें टूट जाएंगे तो इन्हें योगिक सब्सक्राइब मतलं में तो दो सार्थक सब्दों से मिलकर बनते हैं तीसरा है आपका योगरुन, योगरुन में क्या होता है दोस्तों, दो सब्द मिलकर बनते हैं और इसका अर्थ कुछ दूसरा ही होता है, मतलब दो सार्थक सब्दों के योग से बनते हैं, पर इसका अर्थ को अलग निकलता है, जै से लंब उदर तो लंबा मतलब लंबा उदर मतलब पेट तो इस प्रकार इनका अर्थ अलग निकल रहा है लंबे पेट वाला परंतु यह अर्थ को चौर देते मतलब स्रीगड़ेश तो इस प्रकार योगरूर सब्द आपके पीतांबर दसानन यह सब आ जाएंगे तो यहां रचना के आधार पर आपके तीन सब्द हो जाएंगे रूण योगिक और योगरूण ठीक है अब इसका तीसरा देखेंगे तीसरे आधार पर सब्दों को बर्गी करत किया गया है किसा आधार पर तो साथियों अर्थ के आधार पर सब्द के चार भेद होते हैं कौन-कौन स इक 것이 निकले हैं टो राधा मार्च है यदे मार्च बोला तो मारच का एक अर्थ है सराब है तो यह सब दोस्तों आपके एक सब्ध हो जाएंगे परंसों डूसरा है समान आर्थिस समान आर्थी में आपके तीसरे टाइप हो जाएगा और चोथा है अनेक आर्थी सब्द तो अनेक आर्थी में क्या होता है एक से अधिकर्थ निकलते हैं जैसे कि अंक तो अंक का क्या आर्थ निकलता है जैसे कि संख्या गोद पाप भाग्य कई अनेकर्थ निकलते हैं एक सब्द के है ना योगिक और योग रूण और आपके अर्थ की आधार पर दोस्तों चार भेद हैं एकार्थी अनेकार्थी विप्रीतिय अभिलोमसद और अनेकार्थी सब्द ठीक है अब हम देखते हैं इसके बाद हम आपजेक्ट कॉस्चन सॉल्व करेंगे तो आई होप आपको इतना समझ म आघ्या होगा कि इससे नहीं भी पड़ा तो तो इसका वी रिवीजन हो जाएगा आज का Pv schools लें भीच्ट के द्रेश्टी स阜्तिसे सबद के वह ते हैं तो यहां बियूत-फ。्तियर रच्न के आदार पर सब्द पेस तीन होते आब इसा होते हैं ठ्हिंट्ट सब्दों से मिलकर बनती हैं जैसे कि पाट साला क्या हो जाएंगा दोस्तों पांट साला इसके बाद ये दिया पर्ट साला को तोड़ेंगे तो भी वहें सवक्त में तूट जाएगा सार्थक सब्दों में परंतु तीसरा इसका होता है कौन सा योग्रूण योग्रूण में क्या होता है साथियो योग्रूण योग्रूण में जैसे कि लंबोदर हो गया आपका पीतंबर हो गया मतलब यहां दो सार्थक सब्दों से तो मिलकर बनते हैं पर सब्सकें क्या है, गोध है, इसका अर्थ आप ने देखा होगा, इसका और अर्थ निकलते हैं, भाग्यlichkeit हो गया भाग भी अंक को कहते हैं रुव हो गया यहीं आपके व्त सब्सक्राइब नेकार्थि ह boils चैओकेOS ही 10 कॉश्चन है इन में किश्रा करने हैं का जह चैब यह हो जाएगा संदे या अदिक यह ही सब्सक्राइब सही नहीं है इसके लावा अन्न उप्सन देखेंगे, तो दोस्तों सब्दियोग में क्या होता है, यहाँ पर सब्दों का कॉंबिनेशन होता है, जिनको उच्चारण के आधार पर समान रूप से यह प्रनाउंस किये जाते हैं, जैसे कि अस्त्र सस्त्र, तो यह भी समान इनका प्रनांसिय नहीं है, नेश्ट कोश्चन है, तदभाव सब्द कौन सा है, तो तदभाव सब्दें से सब्द होते हैं, जो संस्क्रिस्टी हमारे हिंदी में आ जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, अमरूद एक तदभाव सब्द है, यदि हम इसके तत्सम की बात करें, तो जिसका ततसम सब्द होता है, amroot, tah, तो यह आपका यह, ततसम हो जाएगा जबकि तदभाव अब बर्तमान में, amroot pr Kath judah hai, जबकि अन्य यहाँ पर जो सब्द है, दोस्तों तो यह आपके जो सब्द है, यह आपके आगत सब्द हैं, आगत सब्द हैं क्योंकि यह दूसरी भासाओं से हमारी भासा में आ गए हैं, तो इसलिए आगत सब्द हैं, जबकि तत्सम सब्द सीधे, जबकि यहां तद्वाव सब्द हैं, सीधे तत्सम से हमारे हिंदी में आए हुए होते हैं, नेश्ट option है जैसे कि अधालत और और आमदनी तो यहाँ आपके तीनों ही सब्द है दूस्तों अर्वी सब्द अर्विश सब्द है कि इस बहुंचा । ँर्फेयद मतिया जाता है इन मुच्छिया Brain कमल तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा उपल का अर्थ होता है क्या ओला और उत्पल का आर्थ हो जाता है कमल तो यही आपका राइट कुंसा विकल्प भिन्न है तो यहां पर देखिंगे बी विकल्प इनका भिन्न है विकल्प क्योंकि जो अन्य यह सबिक अनेकारती सब्द है जब कि ब काध्रन किनारा धनुस जबकि अन ओप्सन देखेंगे यह सब आपके अनेकार्थी सब्द हैं यह प्लाटून कमंडर में पूछा गया है नेक्स्ट कॉश्चन है ठाकुर का अनेकार्थी नहीं है तो यहां पर अनेकार्थी नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवक ठाकुर का अर्थ सेवक नहीं होता है जबकि ठाकुर का अर्थ स्वामी भी होता है भगवान भी होता है स्री कृष्ण को भी ठाकुर कहते हैं ठाकुर एक विसेज जाती भी होती है तो ठाकुर का अर्थ हो जाएगा स्वामी भगवान और किसी जाती विसेज के संदर में ठाकुर का तो हम लोग बोलते हैं जराये देना है ना किसी भी quantity में बोलते की जरासी सक्कर दे दो तो मतलब थोड़ा अल्प quantity के लिए जरा का प्रियोग होता है जबकि जर का प्रियोग होता है दौलत के लिए क्या दौलत के लिए यहीं इसका right option है कोई एक युग्म सही नहीं है तो यहां पर नहीं यह पूछा गया है तो इसका right answer A हो जाएगा कुछ यह आपका सही युग्म नहीं है जबकि अनौप्सन देखेंगे जैसे धरा और धारा यह सही है आपको बताये था कि सब्दियोग में क्या होता है सब्दियोग में ऐसा होत होते हैं तो धर कार्थ होता है धरती और धरा कार्थ होता है नदी की धारा अंबर कार्थ होता है अबस्त्र होता है और अंबार कार्थ होता है अत्याधिक मात्रा जैसे कि बोलते हैं मात्रानी आपके अंबार भर है मतलब अत्याधिक मात्रा है ना कतार और करतार तो यह सब भी आपके सब्धियोगम के उधारण है जबकि कूच और कूद या सब्धियोगम का उधारण नहीं है नेक्स्ट क्वेश्चन है अंबर और अंबार योगम का सही अर्थ है तो अंबर और अंबार अभी आपको बताया अंबर का अर्थ होता है बस्त्र जैसे की पीतांबर स्र यहां अच्छे काम करो और क्रम मतलब होता है लगाता रही है sequence wise हो जाएगा नेस्ट कॉश्चन है भासकर का अनेक आर्थी है यहां भासकर पूछा गया है तो भासकर का अर्थ होता है सूरी यह सूर्य का ही यह एक परियावाजी कह सकते हैं क्या भासकर जबकि ससी का आर्थ हो नंग को पहचानना की इंँनमेंसे कौन सा आपका भिन्न है तो यहां पर देखिंगे अंग आपका भिन्न्न है कैसे भिन्न है क्यूंकि यहां अंख सब्सक्राइब लुकुण ङ First? स्वयम एक अंग है नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्लिकित सब्द्योगमों के अर्थ भेद मैं से कौन सा अगलात है तो आप लोग क्वेश्चन को थोड़ा अच्छी से पढ़िए कभी कभी क्या हो जाता है जल्दवाजी में हम लोग पीछे का अंत में नहीं है पूछा गया सब्सक्रार धारा थारा होती है दो उसे बाद कहते हैं तो ए लड़ाई का अर्थ होता है जबकि साजन का अर्थ होता है पति मोत का होता है मरत्य और किसी को मात देना मतलब युद्ध में पराजय देना तो यही सब्धियोगमें आपके बिलकुल सही है जबकि डी इसका गलत है नेक्स्ट है ब्रज का पुराना अर्थ क्या है तो ब्रज का पुराना अर्थ है पसुओं या गायों का समुव जैसे स्री क्रिशन जी ब्रज में निवास करते थी मतलब पसू या गाय के समूह की बीच निवास करते थी तो उसे ब्रज कहते हैं गर्म-कर्म-सब्दि-युगम के सही अर्तिभेद का जैन कीज़ी कर्म-कर्म-सब्द्ि-युगम इसका सही अर्तिभेद बताना है कर्म-कर्म होता है क् red मतलब होता है favor प्रस्न है नेक्ष्ट क्वेश्चन है निमलिखित तत्सम तद्भाव में से कौन सा विकल्प असुद्ध है तो यहां पर असुद्ध पूछा गया है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा भा भिक्छा और भिकारी यही असुद्ध है क्योंकि भगनी कारत तो बहन होता है तो यह तो भिक्चा दी गई और सामने भिकारी तो यही आपका असुद्ध है अब इसके बाद हम अगला कोश्चन देखेंगे अगला कोश्चन है निमलिखित सब्द युगमों के बिकल्प मैंसे कोई एक युगम सही नहीं है गलत युगम का चैन करना है तो यहां सही नहीं है इसका बताना है पांज काऊद कार्त होता है बादल आप इसा याद रखावाजी में भी यह पूछा जासकता हैं तो Quinn कार्थ होता है कमल और अब्दकार्थ होता है बादवल तो यहीं इसका राइट ऑप्शन है और यह भी जेल विभाग में पूछा गया है नेक्स्ट कॉश्चन है निमनसब्द युगमों की विकलपों में कोई एक युगम सही नहीं है तो यहां पे वी गलत युगम का चैन खरना है तो यहां देखते हैं इसमें से सूत सूत तो देखो यह उच्चारण में समान है अभाय यह भी उच्चारण में समान है अभाय मतलब होता है जो निर्भाय है मतलब जो साहसी है अभाय मतलब होता है दो चीजों में अभाय निस्ट जो हम कॉमन लेते हैं अभाय जैसे अभाय चार होते हैं जो जल औ किसे कहते हैं तो किसे कहते हैं किसे पर्भावत साफड होता है गते हैं सब्सक्राइब कि दो इनomics Сам कॉटक्षाcence को क्या कहते हैं तो यॉने हम कहते हैं है न और यहीं जो हिंदी में आगा है तो श्राप कहने लगी है नेक्ष्ट फॉस्ट है टथि-स são उस्ट होता है इसके आर्थ होता है इंच्ड आप घरी father है ना अब इसकी इती सिरी हो गई है मतलब समापती और इती मतलब होता है फसल की बाधा है ना फसल में जो बाधा आती है उसे इती बोलते हैं इसके बाद हम अलंकार चंद आधी इस टॉपिक को देखेंगे रस वगेरा को अब नीचे जो 27 और 28 कॉस्चन है यहां पर आप देख सकते हैं इसका आंसर आपको कॉमेंट बॉक्स में देना है 27 और 28 मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्वाद यदि वीड प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अ